Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, girls sweater, girls top, jacket, long sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप, ब्लैंकेट आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सेवन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो है और फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, दो फंदे हमने उल्टे बुन लेने। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए पहला फंदा छोड़ के देखिए दो फंदे हमने उल्टे बुने, पांच फंदे सीधे। अब इन्हीं सात फंदों का प्रोसेस रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी साइड, लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो, फ्रंट साइड से थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे सीधे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतार लेंगे। अब फ्रंट साइड से जो देखिए हमारी थर्ड रो आएगी, इसको हम सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुनने, धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फिफ्थ रो, फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए सेवन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने सेवन्थ रो को पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए एट्थ रो। पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने नाइन्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से टेंथ रो। अब टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो, फिर धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, फिर धागा पीछे, लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो, इलेवेंथ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए बैक साइड से ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे सीधे। धागा अपनी साइड करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। नेक्स्ट इन्हीं सात फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा पीछे कर लेंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे आएंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो, अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्टीन रो को हम पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं बारह सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.